अब गेहूं के एक एकड़ से होगा 45 कुंटल पैदावार नमस्कार किसान सांथियों मैं अश्चनी भारती किसान चैनल पर आप सर्वी क्या स्वागत करता हूँ दोस्तो भारती गेहूं एवं जो अंसंधान संस्थान करनाल हर्याणा ने गेहूं की एक नई प्रजाद DVW 327 निकाली हुई है भारती गेहूं एवं जो अंसंधान करनाल हर्याणा के प्रधान बेग्यानिक डाक्टर ग्यानेंद सिंग के द्वारा बताया गया कि इस प्रजात की गियहूं में यदि ख्याद यों रोरक की मातरा बढ़ा कर डेंड गुना कर दिया जाये तो एक एकड़ खेश से 45 कुंटल तक पैदावार प्राप्त किया जा सकता है इसको 2022 में ट्रायल के रूप में 8000 किसानों ने लगाया था जिसका आउसतन उच्पादन 45 कुंटल प्रत एकड़ पराप्त हुआ था हिसान साथियों यह गेहूं अगेती प्रियात है जिसकी बुवाई 25 सक्टूबर से 5 नौमबर तक की जा सकती है देर से 15 नौमबर तक भी बुवाई की जा सकती है लेकिन देर से बुवाई करने से पैदावार में गिरावर देखी गई है इसके पौधे की लंबाई 98 सेंटेमीटर तक होता है बुवाई के 97 से 98 दिन बाद बालिया निकलना सुरू हो जाती है एक बाली में 80 से लेकर 90 दाने होते हैं पकने में 155 दिन का समय लगता है यह गेहूं सूखा और गर्मी के प्रत सहन सील किस्म है तथा इसमें पीला रतुआ, इसमट और करनाल बंट जैसे रोग नहीं लगते हैं इसकी बुआई हरियाणा, पंजाब, उत्रपदेश, दिल्ली, हिमांचल प्रदेश एवं जम्मु कस्मीर के कुछ भागों में किया जा सकता है इसके आटे की बनी रोटी देखने में सफेद, खाने में मीठी और मुलायम होती है इस गेहों में प्रोटीन की मातरा 12.2% पाया जाता है, जो की अन गेहों से काफी ज़्यादा है इस प्रजात के गेहों में 4 सिचाई की आउसकता होती है किसान साथियो, आज की वीडियो में इतना ही, आगे मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ एदि आपके लिए यह वीडियो उपयोगी साबित हुई हो, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें तथा किसान हिद में वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अवस्त सेयर करें जैहिन किसान साथियो